तो दोस्तों आज है 26 ऑफ अगस्त और कल है 27 अगस्त। कल एक ऐसा एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट होने वाला है कि वही saturn हमारी आंखों से दिखेगा और उसके रिंग्स भी चमक जाएंगे। क्या ये सच्चाई है? आज की वीडियो में जानेंगे। भाई साहब यूट्यूब पे ऐसे ऐसे मिथ्स फैले पड़े हैं जिनका यार कोई जवाब ही नहीं है। मैंने इतनी सारी रील्स भी देखी हैं, वीडियोज भी देखी हैं, लोगों को अवेयर तो कर रहे हैं लेकिन भाई साहब गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। यार ऐसा मत करो, थोड़े पैसों के लिए ऐसा तो मत करो यार। तो आज हम इसी चीज का पर्दाफाश करने वाले हैं, क्या सच्चाई है। हम अपनी आंखों से भी देखेंगे, टेलीस्कोप से भी देखेंगे, छोटे वाले टेलीस्कोप से भी देखेंगे, अपने स्मार्टफोन से भी देखेंगे और कैप्चर करके रिजल्ट आपके सामने रखेंगे। और एक सबसे बड़ा मिथ ये चल रहा है कि भाई 27 के बाद दिखेगा ही नहीं, तो क्या सच्चाई है? ये पहले भी दिखेगा या आगे आने वाले समय में कभी दिखेगा भी या नहीं दिखेगा? आज की वीडियो में सारी चीजें आपको पता लग जाएंगी। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। हमारी ये पहली वीडियो होगी हमारी इस टाइम मशीन से जो आज आपके सामने रखने वाले हैं। आपको दोस्तों लग रहा होगा कि भाई हमने तो अनबॉक्सिंग वीडियो के बारे में बात की थी पहले, तो दोस्तों वो टेस्टिंग में रह ही गई, अभी अनबॉक्सिंग तैयार है, वो इसके बाद मैं आपको वीडियो में दूंगा। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। अब दोस्तों आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे हमने saturn को जो कैप्चर किया अपने 50 एम एम अपर्चर के टेलीस्कोप से, उस टाइम पे कैप्चर किया था जब वो होराइजन लेवल से ऊपर आना स्टार्ट होता, यानी कि डिस्टेंस काफी ज्यादा दूर थी। लेकिन आज के टाइम पे जो saturn की पोजीशन है वो बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन है, यानी कि तीनों सन, पृथ्वी और हमारा saturn एक सीध में है, यानी कि अपोजिट है। इसे हम कह सकते हैं अपोजिशन हो चुका है हमारे saturn का, यानी कि ये दूरी ऐसी है, इसके बाद ये इसकी घटती चली जाएगी, यानी सन के साइड यहाँ पे जानी स्टार्ट हो जाएगी। आज ये बिल्कुल सीधी रेखा में है और ऑल नाइट विजिबल रहने वाला है। और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ये आज के बाद नहीं दिखेगा, आप आराम से 2-3 महीने आराम से कैप्चर कर पाएंगे डिटेल में। और आज से 3-4 महीने पहले से भी हम कैप्चर करते आ रहे हैं, जैसे मैंने आपको पहले दिखाया था। तो ये मिथ था और ये डाउट आपका क्लियर हो गया होगा कि हाँ ये 27 के बाद दिखेगा ही नहीं। और यहाँ पे आपके सामने एक मिथ को और मैं क्लियर कर देता हूँ कि भाई आंखों से saturn के रिंग चमकेंगे। भाई इतनी ज्यादा दूर है saturn, इतनी ज्यादा दूर है saturn, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा अभी के टाइम की लोकेशन, तो इसे हम नहीं देख पाएंगे, ब्राइट स्टार की तरह ही यहाँ पे देख पाएंगे। स्मार्टफोन से भी आप कैप्चर करेंगे तो एक ब्राइट स्टार की तरह ही दिखेगा, और आप टेलीस्कोप से कैप्चर करेंगे तो कैसा दिखेगा वो आपको आगे पता चलेगा। ट्यूटोरियल तो देखे पहले, उसके बाद हम रिजल्ट दिखाएंगे।
तो दोस्तों ये है हमारी न्यू टाइम मशीन जो काफ़ी प्यारा लुक दे रही है। प्यारे लुक के साथ इसके साथ हमारे सामने बहुत प्रॉब्लम आने वाली है, क्योंकि इससे पहले हमने एक एज़िमथ माउंट को यूज़ किया था, उसमें अप एंड डाउन और राइट एंड लेफ्ट ही हम कर सकते थे। और आज हमारे पास एक EQ mount है जिसमें हमें कई सारी बातों का ध्यान रखना है, जिसमें तीन बातें मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। पहला एल्टीट्यूड, पोलर अलाइन और लेवलिंग। और ऐसा नहीं है कि ये तीन बातों को हमने अच्छा कर लिया और 100% सारी चीज़ें ठीक हो गई। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो आप बिल्कुल गलत हैं। क्यों? हमें अपने इक्वेटोरियल टेलीस्कोप के साथ में पेलोड कैपेसिटी के साथ उसको माउंट के साथ सिंक करना पड़ता है, यानी उसको बैलेंस करना पड़ता है, ताकि जब हम आर ए एक्सिस को ट्रैकिंग पर लगाएं तो उस पर प्रेशर ना आए, स्ट्रेस ना आए और वो ख़राब ना हो। अगर ऐसा हुआ तो गियर्स ख़राब हो सकते हैं और मैं अपने इस नए टेलीस्कोप के साथ में ऐसा कुछ नहीं चाहता हूँ। अब शाम हो चुकी है और मुझे यहाँ पे बादल आते हुए दिखाई दे रहे हैं, जो हमारे लिए बिल्कुल भी ठीक संकेत नहीं है, क्योंकि saturn हमसे काफ़ी ज़्यादा दूर है और इसकी जो रोशनी हमारे पास आती है वो जुपिटर के कंपैरिजन में 40% तक ही आ पाती है। और अगर हल्के से भी बादल saturn के सामने आए तो उसकी लाइट को ब्लॉक कर देंगे, जो फीचर्स को कैप्चर करने में हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर देंगे और हम उसे डिटेल में कैप्चर नहीं कर पाएंगे। खैर अब जो भी हो, आज के समय पर यह अपोजिशन पे है तो आपको तो दिखाना बनता ही है। जैसे भी रिजल्ट आएंगे, अच्छे आए या बुरे आए, आपके सामने मैं रखूंगा। अब हमने यहाँ पे अपने टेलीस्कोप को अच्छे से बैलेंस किया, जो हम इस पे पेलोड रखेंगे, जैसे मोबाइल भी लगाना है तो उसके वजन के अकॉर्डिंग मैंने बिल्कुल अच्छे से इसे बैलेंस किया और हमने रफली पोलर अलाइन भी किया। कैसे वो कभी आगे आने वाली वीडियो में बताएंगे। और शाम का समय था, मुझे चंद्रमा सामने दिखाई दे रहा था तो मैंने उस पर फोकस किया और ट्रैकिंग को मैंने टेस्टिंग किया कि हाँ ऑब्जेक्ट फ्रेम में बन के रह जा रहा है या नहीं है। अब मून अच्छे से दिख रहा था तो मैंने उसको ट्रैकिंग पे लगा दिया 15 से 20 मिनट। अगर ये 15 से 20 मिनट फ्रेम में बना रहा तो रात में हम अगर saturn को कैप्चर करेंगे तो वो भी फ्रेम में हमारा बना रहेगा, क्योंकि पोलर अलाइन हमने रफली किया है। एक्यूरेसी 10 से 15 मिनट के लिए भी मिल जाएगी तो हमारे लिए काफ़ी है। अब मैंने फ्रेम में बना के मून को छोड़ दिया 10 से 15 मिनट के लिए, देखूंगा कि ये फ्रेम में बना रहेगा या नहीं। मैंने 15 मिनट बाद चेक किया तो मून फ्रेम में बना हुआ था, यानी हमारा जो रफली पोलर अलाइन था वो काफ़ी ठीक हुआ है और ये रात में हमें कोई प्रॉब्लम नहीं देने वाला है। अब मैं इसको बिल्कुल भी नहीं छेड़ूंगा। अब दोस्तों जैसे जैसे रात हुई हमारे ऊपर भारी संकट आने लगा। तेज हवा के साथ में क्लाउड्स भी आते हुए मुझे दिखाई देने लगे, जो हमारे लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। अब हमें टेंशन होने लगी कि हम इसे कैप्चर कर भी पाएंगे या फिर नहीं। अगर नहीं कैप्चर कर पाए तो आपको वीडियो हम नहीं दे पाएंगे। और हाँ, एक बात तो आपको बताना मैं भूल ही गया, अगर आप एक नया न्यूटोनियन टेलीस्कोप खरीद रहे हैं तो उसको कोलिमेशन जरूर चेक करें। मेरे टेलीस्कोप का कोलिमेशन बहुत बिगड़ा हुआ था, आप देख सकते हैं बिल्कुल सेंटर से भागा हुआ है। इसकी वजह से हमें इमेज शार्प नहीं मिलेंगी, हम ऑब्जेक्ट को अच्छे से शार्पनेस में नहीं ले पाएंगे और उसके फीचर्स भी हम नहीं देख पाएंगे। अब मैंने अपने टेलीस्कोप को पहले ही कोलिमेट कर लिया था, काफ़ी ठीक से कर लिया, लेकिन उस लेवल का तो नहीं कहूँगा जो सेटिस्फेक्शन देगा हाँ अब ठीक हो गया कोलिमेशन, फिर भी मैंने ठीक ठाक काम चलाऊ कर लिया था। अब थोड़ा ज्ञान की बात भी कर लेते हैं। Saturn, जिसको हम शनि ग्रह के नाम से जानते हैं, यह हमारे सौरमंडल में 6 नंबर पर रह के दूसरा सबसे बड़ा प्लानिट है। ये साढ़े दस घंटे में अपनी एक्सिस पे एक बार घूम जाता है, मतलब एक दिन साढ़े दस घंटे का। इसका दिन छोटा है, इससे इसको कंपेयर ना करें। इसका एक साल हमारी पृथ्वी के 30 सालों के बराबर होता है, मतलब जब तक ये एक चक्कर सन के चारों ओर पूरा करता है तब तक हमारी पृथ्वी सन के चारों ओर 30 चक्कर पूरे कर लेती है। पृथ्वी से इसकी दूरी 1.3 बिलियन किलोमीटर है और इसके ऑब्जर्व मून जो हैं 145 हैं, जिसमें टाइटन सबसे बड़ा है, जिसका डायमीटर 5149 किलोमीटर है। अगर कंपेयर करें अपने मून से तो यह 1675 किलोमीटर कम है। टाइटन को सोलह में डच एस्ट्रोनॉमर क्रिस्टियन हगनस के द्वारा खोजा गया था और इसके पापा को मतलब saturn को गैलीलियो गैलीली ने 1610 में खोजा था। saturn में 75% हाइड्रोजन और 25% हीलियम है और अदर सब्सटेंस की बात करें तो इसमें मीथेन और वाटर वेपर्स मौजूद वहाँ पे हैं। कुछ ज़्यादा ज्ञान तो नहीं हो रहा, कोई नहीं, थोड़ा सा और ले लो, पता नहीं बाद में हम फिर कब saturn को कैप्चर करेंगे। अगर हम 10 पृथ्वी को कतार में रख दें तो यह saturn का डायामीटर होगा। और क्या दोस्तों आपको पता है पृथ्वी से देखने पर मून की तरह saturn भी हमें फेज में दिखाई देता है। मतलब मतलब ये कि saturn को पृथ्वी से देखने पर हर साल यह टिल्ट होता हुआ दिखाई देता है और ये 2024 और 25 में इसके रिंग्स हमें बिल्कुल फ्लैट इसके सामने दिखाई देंगे। अगर हम अपने कैमरे से कैप्चर करेंगे किसी टेलीस्कोप से तो फ्लैट डिस्क के रूप में दिखाई देंगे, कुछ इस तरह से। saturn के रिंग को सात कैटेगरी में बांटा गया है, A B C D E F G. In rings के बीच में अपना अपना गैप है, लेकिन जो सबसे बड़ा गैप है वो कसिनी डिवीजन है, जहां से कसिनी स्पेसक्राफ्ट गुजरा था। तो अभी अभी के लिए ये ज्ञान काफ़ी है, बाकी फाइनल रिजल्ट जब देखेंगे तब कुछ बात करेंगे।
अब दोस्तों जिसका डर था वही हुआ। रात में saturn के सामने थिन लेयर में बादल आने स्टार्ट हो गए, जिससे saturn की लाइट ब्लॉक होना स्टार्ट हो गई और एक यहाँ पे हेलो इफेक्ट यहाँ पे बनने लगा, यानी कि ऐसा लग रहा था कि saturn में से लाइट भाग रही है बहुत ज़्यादा। सेम ऐसा मून के साथ में भी हो रहा था, यानी कि उसके आसपास एरिया में लाइट बिखरती हुई दिखाई दे रही थी, जिससे हमें बिल्कुल भी डिटेल्स और फीचर्स नहीं मिल पाएंगे saturn के। फिर भी मैंने बहुत कोशिश की, saturn को फ्रेम में लिया और आर ए मोटर को ट्रैकिंग पे लगा दिया। फिर मैंने सिक्स एम एम के आई पीस से जैसे देखा तो काफ़ी ठीक नज़र आ रहा था, लेकिन फिर से वही कहूँगा मुझे अच्छा नहीं लग रहा था, क्योंकि जो मैंने टेस्टिंग के दौरान जिस दिन मैंने फर्स्ट टाइम ओपन किया था उस दिन क्लाउड नहीं थे, जो डिटेल उस दिन मुझे दिख रही थी वो आज मुझे नहीं मिल पा रही हैं। डिमोटिवेशन हो रहा है आज मुझे कि मुझे आपको वीडियो भी देनी है और डिटेल नहीं मिल रही है। आप भी कहेंगे नया टेलीस्कोप है, कैसा रिजल्ट मुझे दिखा दिया।
और यहाँ पे एक सबसे बड़ी मेन दिक्कत ये है, हम यहाँ पे आई पीस लगा के, बार्लो लगा के और प्लस स्मार्टफोन लगा के कैप्चर कर रहे हैं, तो लाइट काफ़ी सारे ग्लासेस में से होकर गुजर रही है, तो उसमें भी कुछ लॉसेस हो रहे हैं। अगर हमारे पास कोई प्लानिटरी कैमरा होता तो डायरेक्ट इमेज उसके सेंसर पे बनती और हम अच्छी डिटेल ऐसे में भी निकाल पा सकते थे।
और सबसे बड़ी प्रॉब्लम की बात तो ये है, मैंने मल्टी कोडेड एक थ्री एक्स बार्लो भी ऑनलाइन किया था जो वो समय पर नहीं आ पाया। जो इसके साथ आया ये थर्ड क्लास है, इससे डिटेलिंग नहीं मिल रही है। अब यहाँ पे देख सकते हैं डिसेंट सा बार्लो और six point five M M eyepiece के साथ में कुछ डिजिटल जूम के साथ में लाइव व्यू में कुछ ऐसा दिख रहा है। जो बादलों से पार होकर लाइट saturn की आ रही है, मैंने एक्सपोजर पूरे बढ़ाए हुए हैं तब जाके हमें saturn दिख पा रहा है। ऐसे ही मैं पूरी रात बैठ के इंतजार करता रहा, तीन घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे। saturn भी जा रहा था, रात भी जा रही थी और मुझे बेस्ट रिजल्ट नहीं मिल पा रहा था। लेकिन जो भी लाइट मैं कैप्चर कर पाया, जैसे थोड़े बहुत हल्के क्लाउड हटे, लेकिन पूरी तरह से कभी नहीं हटे। तो हमें जो रिजल्ट मिली है वो अब मैं स्टैकिंग करके प्रोसेस करके आपको दिखाऊंगा। कोई बात नहीं, होता है, आपको भी तो पता लगे कि बजट लेवल इक्विपमेंट लगा के astrophotography कैसे होती है और क्या रिजल्ट हमें मिलते हैं।
अब दोस्तों छः सात घंटे मुझे इसे प्रोसेस करने में लगे हैं, ज़्यादा खिचड़ी नहीं पकाई है क्योंकि मैंने काफ़ी सारे रिजल्ट निकाले थे, आपको मैं दिखा दूं। ये सारे फुटेज हैं, इन सारे फुटेज में से मैंने बेस्ट फ्रेम को और बेस्ट वीडियो को निकाल के उसको मैंने स्टैक करके और फाइनल रिजल्ट निकाला है। जो भी निकाल पाया हूँ क्योंकि बादल हटे ही नहीं और हम बेस्ट फ्रेम निकाल ही नहीं पाए। जो भी निकला बेस्ट वो आपको मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ लाइव वाली, जो लाइव फुटेज में कैसा हमें saturn दिख रहा था। यहाँ पे मैंने अपने मोबाइल के पूरे एक्सपोजर बढ़ा रखे, हमारे पास कोई प्लानिटरी कैमरा नहीं है तो हम इससे ही काम यहाँ पे अभी चला रहे हैं। तो देख सकते हैं हमें आकाश में बिल्कुल कुछ नहीं दिख रहा था, लेकिन टेलीस्कोप हल्की सी लाइट को पकड़ के हमें मैग्नीफाई करके यहाँ पे दिखा रहा था। तो आप देख सकते हैं फुल एक्सपोजर पे saturn कुछ ऐसा यहाँ पे दिख रहा था। उसके बाद हमारे लिए तीन वीडियो ऐसे काम के मिले, जैसे पहला ये वाला वीडियो मैं आपको दिखाऊं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस वीडियो में आपको एक चीज यहाँ पे देखने को मिलेगी, जैसे जैसे क्लाउड्स आएंगे तो इसकी रोशनी डाउन होती चली जाएगी, रोशनी बिल्कुल डाउन होती चली जाएगी जैसे जैसे बादल आते जाएंगे। जबकि ऐसा नहीं है, बादल तो कंटिन्यूसली थे, लेकिन जब ये बिल्कुल दिखना बंद हो जा रहा था तब भी ये स्मार्टफोन यहाँ पे उसकी थोड़ी थोड़ी डिटेल्स दिखा रहा था। और टर्बुलेंस आप यहाँ पे देख सकते हैं एटमॉस्फेयर के कितने ज्यादा यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। जैसे जैसे बादल हटेंगे वैसे वैसे इसकी फिर से ब्राइटनेस यहाँ पे आनी स्टार्ट हो जाएगी। आपने एक चीज नोटिस की, पोलर अलाइन और एक्यूरेसी कितनी है ट्रैकिंग में मैनुअल माउंट के साथ में, अमेजिंग। और जब लगभग बिल्कुल ही काले बादल इसके ऊपर आ गए थे, हल्की सी लाइट पार हो रही थी बादलों से, तो आप देख सकते हैं एक्सपोजर बढ़ाने के बाद में हमारा saturn कुछ इस तरह से दिख रहा था। हमें कुछ भी डिटेलिंग नहीं चमक रही है, ऐसा लग रहा है कि भाई हाँ saturn तो है, लेकिन उसका कोई फीचर्स हम यहाँ पे नहीं देख पा रहे हैं। ये फुल एक्सपोजर मैंने बढ़ाए तो आप देख सकते हैं गेन कितना ज्यादा यहाँ पे हो गया है। उसके बाद मुझे जो एक बेस्ट वीडियो मुझे मिली वो ये वाली मिली। इसमें क्या था, लगभग थोड़े से बादल हट गए थे, हल्के फुल्के ही बादल थे, ज्यादा नहीं थे, लेकिन टर्बुलेंस और डिटेलिंग तो हम नहीं देख पा रहे हैं अभी भी। इससे ही हम अब बेस्ट फ्रेम निकाल के देखेंगे हमें क्या यहाँ पे मिलता है। और हमने इसी वीडियो से कुछ फ्रेम्स को निकाला है और जो और दो तीन वीडियो थी उनसे निकाला है। पहले मैं दिखाता हूँ, पहला रिजल्ट मैंने निकाला है वो कुछ इस तरह से है। यहाँ पे मैंने इसको स्टैक किया, स्टैक करने के बाद में प्रोसेस ये सारी चीजें की तो हमें ये वाला रिजल्ट मिला। फाइनल रिजल्ट इससे हमने ये वाला निकाला। तो आप देख सकते हैं इसमें कुछ कलर्स जो हैं saturn के वो ठीक से दिख पा रहे हैं, लेकिन हमें कोई भी फीचर्स वगैरह कुछ यहाँ पे नहीं दिख रहे हैं। जो इसके नेचुरल कलर्स हैं वो हम इससे देख पा रहे हैं, लगभग लगभग वही होंगे, मैं <laughs> ज्यादा तो नहीं कह रहा हूँ कि हाँ एक्यूरेट है। अब यहाँ पे इसका कलर्स में आपको ब्लू ब्लू सा आपको दिख रहा होगा क्योंकि यहाँ पे वाटर आइस है तो इस वजह से वहां पे ये सारी चीजें दिख रही हैं। उसके बाद मैंने और थोड़ा सा इसे इंप्रूव किया और यहाँ पे इसको स्टैक किया। स्टैक करने के बाद में हमें कुछ इस तरह का मिला। इसमें हल्के फुल्के स्टैकिंग के दौरान ही हमें यहाँ पे दिख गए थे थोड़े थोड़े फीचर्स, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं बादल के कारण कैसे हेलो इफेक्ट सा इसमें दिख रहा है। उसके बाद हमने इसे प्रोसेस किया, कुछ ऐसा मिला। पोस्ट प्रोसेसिंग किया, हमें ये वाला रिजल्ट यहाँ पे मिला। और एक बार और प्रोसेस किया, हमें ये मिला। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके जो बैंड्स हैं, क्लाउड्स बैंड्स हैं, हल्के हल्के हमें दिखते नजर आ रहे हैं और कलर्स भी लगभग एक्यूरेट हमें दिख रहे हैं। जूम करेंगे तो फट सकते हैं पिक्सल, हाँ ज्यादा नहीं फट रहे हैं, लेकिन आपको दिखा दूं यहाँ पे कसीनी डिवीजन है ये, और यहाँ पे भी कसीनी डिवीजन दिख रहा है, और यहाँ पे क्लाउड्स बैंड्स हम यहाँ पे देख पा रहे हैं, और ये रिंग्स यहाँ से आके यहाँ से जा रहे हैं। और यहाँ पे प्रोसेसिंग के दौरान काफी एरर्स भी आए हैं। हमने ये बादल को फाड़ के डिटेल यहाँ पे निकाली है, अगर बादल बिल्कुल नहीं होते तो हम कुछ इस तरह से निकाल सकते थे।
इसके बाद हमारे जो फाइनल रिजल्ट यहाँ पे आए हैं वो ये वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ किस वीडियो से हमने ये निकाला है। हमने अलाइन किया था इस वीडियो को, आप देख सकते हैं इसमें कभी कभी बादल आ रहे हैं, कभी जा रहे हैं, और बैकग्राउंड में आपको ब्लू ब्लू दिख रहा है ना, ये देखो डिटेल्स कभी भाग रही हैं कभी आ रही हैं। इसको हमने अलाइन किया है। अब यहाँ पे हमने इसको स्टैक किया। स्टैक करने के बाद में ये ऐसा लग रहा है जैसे पहले वाला था ना, लगभग उसी की तरह यहाँ पे लग रहा है। उसके बाद हमने इसे थोड़ा प्रोसेस किया। प्रोसेस करने के बाद डिटेल्स आनी स्टार्ट हो गई और थोड़ा हमने प्रोसेस किया अलाइन करके सारे आरजीबी को। उसके बाद हमने ये वाला रिजल्ट निकाला और फाइनल रिजल्ट हमने ये वाला निकाला। अब इस वाले फोटो में आप देख सकते हैं यहाँ पे कसीनी डिवीजन और यहाँ पे कसीनी डिवीजन और यहाँ पे क्लाउड्स बैंड्स यहाँ पे दिख पा रहे हैं। आपको यहाँ ध्यान रखना है, ये हमने बादलों में से डिटेल को निकाला है। अगर यहाँ पे बादल नहीं होते तो हम कुछ रिजल्ट अच्छे निकाल सकते थे। और एक और रिजल्ट शायद है आगे, और ये वाला, इस वाले रिजल्ट में मेरा बेस्ट रिजल्ट है ये। मैं इसे बेस्ट रिजल्ट इसलिए कहूँगा क्योंकि इसमें काफ़ी ठीक से सारी चीज़ें मुझे नजर आ रही हैं। यहाँ पे कसीनी डिवीजन है ये वाला, और क्लाउड्स बैंड्स अब यहाँ पे और अच्छे से हम देख पा रहे हैं, और नीचे भी इसका नेचुरल कलर लगभग लगभग हम देख पा रहे हैं। तो कलर्स का यार क्या ही करेंगे जब हमारे पास बादल हटे ही नहीं, तो हम क्या ही डिटेल यहाँ पे निकाल पाते हैं। लेकिन मैं कंपेयर करूँ अपने पहले रिजल्ट से जब मैंने फिफ्टी एम के से लिया था, उसके सामने ये कहीं ज़्यादा बेहतर है। अभी हमारे पास सही इक्विपमेंट नहीं है जिससे हम अच्छे से astrophotography नहीं कर पा रहे हैं। अभी हमारे पास बादलों भी ठीक नहीं था, स्मार्टफोन से ही हमने करा है, तो आपको पता है बादल में लाइट लॉस हो रही है, प्लस हमारे मोबाइल में लाइट लॉस हो रही है। तो आप बताना जो भी आपको अच्छा लगा रिजल्ट मुझे कमेंट में जरूर यहाँ पे बताना। तो मेरा फेवरेट ये वाला है क्योंकि यहाँ पे मैंने आज से पहले ऐसे रिजल्ट नहीं निकाले हैं। आप कंपेयर कर सकते हैं बड़े बड़े टेलीस्कोप के रिजल्ट से, और साथ में मूनलाइट भी थी, उसका भी इफेक्ट हमारे सामने पड़ा है। तो आप बताना आपका कौन सा फेवरेट है। काफ़ी मेहनत गई है दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो यार एक सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में लाइक कर दीजिए। आगे हमें मोटिवेशन मिलेगा काम करने में। इन फ्यूचर हम और अच्छे अच्छे इक्विपमेंट बढ़ाएंगे, तब हम अच्छे से प्रोसेस करके डे टू डे अपग्रेड हम करते जाएंगे। और आपको ये पता लग गया होगा, अगर आपके पास सेम सेटअप है तो आप इस तरह के रिजल्ट तो निकाल ही पाएंगे। अगर कोई डाउट आपका रह गया तो मुझे नीचे कमेंट कर दीजिए, मैं आपका रिप्लाई दूंगा। और चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही था। मिलेंगे किसी एक नई astrophotography वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम।